Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर देखिए अरवा चावल है ये, और ये धूप में मैं रखी हुई थी, तो अभी तो आ गई है छाँव, क्योंकि अभी शाम का टाइम है, अभी लगभग चार बज रहा है। और दोपहर का खाना हम लोगों का हो गया था और उसके बाद मैंने बर्तन वगैरह नहीं मांजी थी, थोड़ा आराम करने चली गई, थोड़ा थका थका सा महसूस कर रही थी, तो थोड़ा सा आराम करने लगी खाना खाने के बाद। तो उसके बाद चार बजे उठी तो इस और इसके बाद यहाँ पर आ, धोने लगी बर्तनों को। बर्तन था बहुत सारे हो गए थे, तो सभी को मैं धो लूँगी। तो आज दिन है शुक्रवार और डेट तो पता ही है, छब्बीस है, ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ पर पूरे बर्तन को मैं मांज लेती हूँ उसके बाद, और सिंक को भी अच्छे से रगड़ कर मैं साफ़ कर लूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पर बेसन को डिब्बे में रख रही हूँ। तो ये छोटा सा डिब्बा है, उसमें इसलिए रख रही हूँ कि मैं बेसन और हल्दी मिलाकर रख लेती हूँ डिब्बे में, इसी डिब्बे में रखती हूँ और रख कर रखी रहती हूँ। और जब मन करता है जब मैं इसे लेकर ही धोती हूँ चेहरे को, बेसन हल्दी से ही धोती हूँ। साबुन वगैरह मैं नहीं लगाती हूँ चेहरे पर। तो फ्रेंड्स, बच्चों की छुट्टियाँ चल रही हैं तो छोटे-मोटे काम मैं बच्चों को देती रहती हूँ घर में। तो ये देखिए मेरा बड़ा वाला बेटा है, मतलब हर्षराज। तो हर्षराज को मैं सामान लाने के लिए बोली थी, होली का सामान। ये देखिए तो मैं क्या-क्या मंगवाई हूँ ये आपको दिखा देती हूँ।
तो देख लीजिए मेरा ख़रीदारी हो गया है। होली का ख़रीदारी तो होली में क्या क्या मुझे बनाना है तो जो जो मुझे बनाना है वो सारी चीज़ें मैंने मंगवा ली हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने क्या क्या ला मंगवाया है। ये एक केजी चीनी लाया है और ये मैदा है एक केजी और ये सूजी एक केजी है। तो मैं उतनी सूजी और आ, सूजी और क्या कहते हैं मैदा उतनी ये तो यूज़ नहीं करती हूँ, इसलिए एक एक के जी ही लाई हूँ। और वैसे भी छानी हुई चीज़ें मेरे बच्चे हम लोग उतना नहीं खाते हैं। तो क्या करूँगी, इससे कुछ कुछ बना लूँगी, जैसे कि आ, क्या कहते हैं टिकरी वगैरह और पुआ भी बनाऊँगी तो बहुत कम कम बनाऊँगी। तो देखते हैं क्या क्या मैं बनाती हूँ, आपको जो भी बनाऊँगी आपसे शेयर ज़रूर करूँगी।
और उस दिन तो नहीं छुट्टी होगा, लेकिन उसके आगे पीछे ही बनाऊंगी। तो ये देखिए, ये हर लाल मिर्च है और लाल मिर्च मेरे यहाँ बहुत कम खाती हूँ हम लोग। और क्योंकि लाल मिर्च हमारे लिए हानिकारक है तो ये चीज़ें मैं बहुत कम ही खाती हूँ। हरी मिर्च का ज़्यादा ही उपयोग करती हूँ। और ये कभी कभी मंगाती हूँ, थोड़ा बहुत कुछ बनाना होता है। लाल मिर्च स्वाद तो लगता है लाल मिर्च डालने से, लेकिन अब लाल मिर्च खानी नहीं चाहिए होती, इसलिए इसे कम ही मैं मंगाती हूँ। और यहाँ देखिए ये है, ये आ, काला नमक है। आ, दही बल्ले में बनाऊंगी तो उसी में थोड़ा डालूंगी। और ये देखिए बेसन है, दो पैकेट मैंने बेसन मंगाई हूँ क्योंकि बेसन की चीज़ें थोड़ा ज़्यादा हम लोग खाते हैं। जैसे कि बेसन में आ, कढ़ी हुआ या कढ़ी उढ़ी बनाऊंगी या फिर बचका उसका बने बनेगा पकौड़ी वगैरह जिसमें डालना होगा। और ये है रिफाइंड ऑयल और ये है सरसों का तेल। और ये देखिए ये है उर्दी, इसे उर्दी कहेंगे, आप लोग क्या कहते हैं बताइएगा ज़रूर। ये उर्दी है और ये ये उर्दी दही बर्रे बनाने के लिए रखी हूँ और लाई हूँ। और ये देखिए ये है पचफोरन, ये सब्जियों में डालती हूँ तो बहुत अच्छा लगता है और दाल वगैरह में भी डाल के छौंक लगाने पर बहुत स्वाद उसका बढ़ जाता है, इसलिए मंगाई हूँ। और ये काली मिर्च है, आ, हम लोग गोलकी भी कहते हैं इसे, आप लोग क्या कहते हैं बोलिएगा ज़रूर। तो इसे काली मिर्च मंगाई हूँ, सब्जी वगैरह में डालती हूँ तो ख़त्म हो गया था इसलिए मंगाई हूँ। और ये है जीरा, इसे तो आ, सब कोई जानता ही होंगे, इस बिना बिना जीरा के तो कोई सब्जी बनती ही नहीं है, सभी चीज़ों में जीरा ज़रूर डाला जाता है। और ये आ गया मेरा गुलाब जामुन का पैकेट है। इस होली गुलाब जामुन ज़रूर बनाऊंगी, इसलिए बच्चों ने कहा है कि बनाना मम्मी गुलाब जामुन अबर, तो इसलिए उस दिन मैं गुलाब जामुन बनाऊंगी, इसलिए पैकेट लेके आ गया है बच्चों ने। और यहाँ पर यहाँ पर है और नारियल है और किशमिश है, थोड़ा सा लाया है और इस इसी कुछ मैं डालूंगी बनाऊंगी। बस इतना ही था मेरा खरीदारी होली का, और जो जो मुझे बनाना है उसी।
इसके बाद मैं जो सामान आया था उस सामान को डिब्बे में पैक कर रही हूँ। सारे सामानों को डिब्बे में पैक कर लूँगी, जो जो खाली है मेरा डिब्बा। तो उसके बाद मैं सभी काम करने के बाद लग जाती हूँ खाने की तैयारी में रात का। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारे सामग्री मतलब सारे टमाटर हुआ, प्याज है, धनिया है, मिर्च है, सबको काट के मैं रख ली थी क्योंकि आज बनाने जा रही हूँ तड़का और रोटी। तो तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई को चढ़ाकर और जीरा, मिर्च और तेज़पत्ता को डाल दी हूँ और इसके बाद मैं प्याज को भी डाल दूँगी इसमें और प्याज डाल दूँगी और इसके बाद उसे भून लूँगी पाँच मिनट के लिए। कलर इसका चेंज हो जाने पर मैं इसमें कटा टमाटर भी डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दाल को पहले ही उबाल दी थी, उसमें हल्दी और नमक डालकर इस, उसे पका लिया था कुकर में। तो देखिए बगल में मेरा कुकर चढ़ा हुआ है तो वो पक गया था तो उसे उतार दी हूँ मैं। हाँ तो गैस निकलने तक वो ठंडा हो जाएगा तो इसमें मैं दाल को डाल दूँगी। तो मैंने टमाटर डालकर अच्छी तरह से भून गया है मेरा टमाटर भी। और उसके बाद मैं डाल दूँगी इसमें पका हुआ चना दाल। और चना दाल डालने के बाद मैं इसे अच्छी तरह से चला लूँगी थोड़ी देर के लिए। और फिर इसमें मैं धनिए के पत्ते को इसमें डाल दूँगी। और कोई मसाले इसमें मैंने नहीं डाला है, ज़्यादा कोई चीज़ें नहीं डालती हैं, ज़्यादा मसालेदार मैं सब्जियों, सब्जियाँ नहीं बनाती हूँ। और अगर बनाना रहता है मसालेदार तो मैं कभी-कभी बनाती भी हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने देखिए आटा ले ली हूँ और आटा लेने के बाद मैं इसे अच्छी तरह से गूँथ लूँगी। गूँथने के बाद पाँच दस मिनट के लिए इसे रख दूँगी अलग, क्योंकि सेट होने के लिए रख दूँगी, क्योंकि मुलायम, इसके बाद मुलायम मुलायम रोटियाँ बनती हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरा तैयार हो गया है। तो तड़का बनने के बाद मैं रोटियों को भी सेक लूँगी और उसके बाद मैं तीनों को मैं दे दूँगी खाना।
तो खाने में मैं तड़का रोटी में घी लाती हूँ और सलाद में चुकंदर और टमाटर का दे दी हूँ और प्याज इसमें नहीं डाली हूँ क्योंकि प्याज अभी घर पर नहीं था। तो यहाँ पर देखिए सभी हाँ, खाना खा रहे हैं। तो बड़ा वाला बच्चा देखिए भाग गया है, वो सामने नहीं, कैमरे के सामने उतनी आता है। और कभी-कभी मैं ही छिप कर साइड से ले लेती हूँ, वही सब <laughs> आ जाता है बस। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहीं तक था। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।